श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 30 सितंबर को पितृपक्ष की पड़ने वाली जो शिवरात्रि तिथि है वो आ गई है। साथ ही साथ इस तिथि को और भी सुंदर और भी प्यारा बनाता है ये प्रदोष का दिन, है ना। और अगर आपकी कोई भी ऐसी इच्छा है ना, चाहे वो पितृ दोष की वजह से या फिर महादेव आपकी बातों को नहीं सुन रहे हैं और वो इच्छा ही नहीं पूरी हो रही है, पूरा परिवार आपका परेशान है ना, तो ये वीडियो आपके लिए है। बस आपको चावल के सात दाने से एक छोटा सा उपाय करके देखिएगा, यकीन मानिए बरसों पुरानी आपकी वो सारी मनोकामना पूरी होगी जो अभी तक अधूरी थी। और ये सारे उपाय पूज्य गुरु जी की कथा से ही सुन के आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जैसा कि मैंने लिख रखा था कि आपको कितने दाने चाहिए, सात दाने चावल के चाहिए। एक छोटा सा बात यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको समझा दूं, कुछ लोग कहते हैं भैया हमें खंडित चावल हमारे पास होता है, खड़ा चावल नहीं मिलता। मैं आपके घर पे खड़ा चावल भी भेज सकता हूं। Nine double zero five six four three three four five, इस पे मुझे व्हाट्सएप करना, मैं खड़ा चावल भी आपके घर पे डिलीवर कर दूंगा, ठीक। चलो सात दाने खड़े चावल के ले लिए। उसके बाद में हमें जरूरत पड़ेगी इस तरीके से बेलपत्र की। क्यों बेलपत्र लेना है? एक तो शिवरात्रि का पर्व है, महादेव के मिलन का दिन है, तो आपको बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी बेलपत्र लेनी, ठीक है ना। बेलपत्र ले लिया, सात चावल के दाने लिए। उसके बाद में आपको तांबे का लोटा लेना है, उसमें जल भरना है। महीना कौन सा चल रहा है? पितृपक्ष का। तो पितृपक्ष के दिनों में महादेव को हम जब भी जल चढ़ाते हैं तो क्या डालते हैं? गंगा जल डालना। साथ ही साथ पितृपक्ष की वजह से इसके अंदर हम एक चुटकी क्या डालेंगे? काला तिल भी डालेंगे, ठीक है ना। इस जल को उठाना, सात दाने चावल के उठाएंगे, महादेव के शिवलिंग के पास पहुंच जाना, बेल पत्र को लेके फेस रखिएगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। देखो, जब हमारी कोई ऐसी विपरीत स्थिति चल रही हो तो हमें महादेव को मनाने से पहले एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें मनाना चाहिए और वो है माता अशोक सुंदरी। ये है भोले शंकर की सबसे प्रिय पुत्री, सबसे छोटी पुत्री। आपको क्या करना है, इन्हीं के स्थान पे जो भी आपने चावल का दाना लिया है उस चावल के दाने को माता अशोक सुंदरी के स्थान पे सात चावल का दाना समर्पित करना, ठीक है ना। पहला काम, चावल का दाना चढ़ाएंगे। चावल का दाना समर्पित करने के बाद में जो आपके पास में बेल पत्र है उसे महादेव के शिवलिंग के ऊपर अपने पितरों का स्मरण करते हुए, साथ ही साथ आपको अपनी मनोकामना, अपनी विशेष कहते हुए महादेव के शिवलिंग के ऊपर उस एक बेल पत्र को समर्पित कर देना। दो काम समझ में आ गया। लास्ट में आपके पास में जो एक तांबे के लोटे में जल है, जिसके अंदर गंगा जल है, जिसके अंदर काला तिल है, अब यहां पे जब समर्पित करोगे तो एक ही नाम आपको बोलना है और वो नाम है कुंदकेश्वर महादेव। महादेव का कुंदुक नाम कुंद केश्वर महादेव के नाम से वो जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर इसी बेल पत्र के ऊपर अगर आपने समर्पित कर दिया, जो भी आपकी मनोकामना होगी, जो भी आपकी विशेष होंगी वो पूरी होगी। अभी वीडियो खत्म नहीं हुई, ठीक है ना। जल वगैरह चढ़ा दिया, उपाय सब कर लिया। अब हमें यहां पे मनाना है माता अशोक सुंदरी को। ये जो स्थान आपको दिख रहा है, इस स्थान पर जल चढ़ाने के बाद में उसी जल के ऊपर आपको अपना राइट हैंड, दाहिना हाथ इन सात चावल के दाने के ऊपर रख के माता अशोक सुंदरी से विनती करनी है, हे माता हम लोग बहुत दिनों से परेशान हैं, हमारी ये इच्छा है, हमारी ये विशेष हैं, बहुत दिनों से हमारी इच्छा पूरी नहीं हो पा रही है, आप हमारी इस विशेष को, आप हमारी इस इच्छाओं को पूर्ण करें। अपने अकॉर्डिंग प्रार्थना कर लेना और उसके बाद में आप अपने घर की तरफ जा सकते हैं। करके देख लीजिएगा, इससे ईजी, इससे आसान उपाय आपको नहीं मिलने वाला अपनी मनोकामना को पूरी करने के लिए, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं बस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, और ये दूसरा उपाय भी आपको चावल के दाने के साथ में ही करना है, लेकिन इससे सबसे पहले समझा देते हैं फायदे क्या हैं। अगर आपके घर में बहुत चिड़चिड़ होता है, मतलब कि क्या है ना कि घर में आपके शांति बिल्कुल नहीं है ना, बहुत उपवास कर रहे हो, बहुत व्रत कर रहे हो, बट फैमिली में मतलब सब कुछ ठीक नहीं चल पा रहा ना, तो आपको क्या करना चाहिए, इस उपाय के लिए आपको दो चावल के दाने, पहले उपाय में हमने सात चावल का दाना लिया था साबुत, लेकिन इधर हमको सिर्फ दो चावल के दाने लेने हैं जो कहीं से खंडित ना हो, टूटे हुए ना हो। अरे मेरी बात समझ में आ रही क्या? तो दो चावल के दाने ले लिए। दाने लेने के बाद में आपको यहाँ पे नियम बदलना है। नियम क्या है कि हमें इस जल, तांबे के लोटे में जल भरना है। जल के ही अंदर आपको क्या डालना है, गंगा जल। पितृपक्ष की वजह से इस जल के अंदर एक चुटकी काला तिल डालना है। साथ ही साथ जो चावल का दाना लिया है उस दो चावल के दाने को भी इसी जल के अंदर डाल देंगे, है ना। आप इस जल को उठाना, आपके घर में जहां पे भी मटका हो, परिंडा हो, आरओ लगा हो, उस स्थान पर अपने पितरों का स्मरण करके आप इस कलश को वहां पे रख देना और आप अपने उस व्यक्ति का स्मरण भी करेंगे जिसकी वजह से पूरा घर परेशान रहता। थोड़ी देर रखने के बाद में फिर आप इस कलश को उस मटके, परिंडे, आरओ के पास से उठाएंगे और पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में, ठीक है ना। यहां पे थोड़ा सा परिवर्तन समझिएगा, आपको ऐसे महादेव के शिवलिंग के पास जाना है जिनके पास में बेल का पेड़ हो। अब अगर आपके घर में बेल का पेड़ है तो यह उपाय आप अपने घर पे कर लेना, वरना मंदिर में कर सकते हो। फेस रखिएगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। जो आपके पास में कलश है, देखो बहुत ध्यान से सुनिएगा, जो आपके पास में कलश है उस कलश का जो जल होगा वो महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करेंगे। अवधूतेश्वर महादेव, फिर से बोल रहा हूं, नाम को नोट करेंगे, किसी भी तरीके के क्रोध को, गुस्से को खत्म करने के लिए अवधूतेश्वर महादेव। लेकिन पूरा जल समर्पित नहीं करना, उस कलश का आधा ही जल समर्पित करेंगे महादेव के शिवलिंग के पास ऊपर, और जो बाकी का बचा हुआ आधा जल होगा आपके घर के आसपास में या फिर आपके ही घर में जो बेल का पेड़ होगा उस बेल पेड़ की जड़ में भी आधा जल आपको समर्पित करना है, क्योंकि पितृपक्ष चल रहा है और पितृपक्ष के दौरान पे तीन वृक्ष हमारे पितरों के तुल्य होते हैं, बेल का पेड़, पीपल का पेड़, वट का पेड़। इन तीनों पेड़ों में से किसी भी एक वृक्ष के नीचे आप उस बचे हुए आधे जल को समर्पित कर देते हैं तो आपके घर से पितृ दोष की वजह से अगर जो भी समस्याएं चल रही होंगी वो सारी समस्या खत्म जरूर होगी, ठीक है ना। दो उपाय समझ में आ गए आपको। अब हम लोग सबसे फेमस उपाय की बात करने जा रहे हैं पितृपक्ष की शिवरात्रि तिथि के, जिस उपाय के बारे में गुरुजी ने कई बार अपनी कथाओं में बता रखा है, और वो है एक सफेद फूल का उपाय। बताया आप सबको ना। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं इस उपाय के फायदे की। अगर आपके घर का कोई भी ऐसा कोई भी ऐसी चीजें हैं ना जो ठीक तरीके से नहीं चल पा रही, चाहे आपका परिवार नहीं चल पा रहा या फिर आपके फैमिली में कर्ज बढ़ते जा रहे हैं, कर्ज बढ़ते जा रहे हैं, दुगना तिगुना ऐसे बढ़ता चला जा रहा है, पैसों की कमी है। मतलब कहने का है कि अगर आपके घर में कष्ट ही कष्ट हैं तो आप इस सफेद पुष्प का उपाय करेंगे, ठीक है ना। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा काम और करेंगे, जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज मेरी पहली बार सुन रहे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है ना। चलो भाई बात करते हैं इस उपाय की। आसान सा उपाय है बट समझना चाहिए। आपको सिर्फ एक सफेद फूल लेना है। अब वो सफेद फूल चाहे सफेद गुलाब ले लो, चाहे आप कोई सा भी आपके घर के आसपास सफेद पुष्प हो, उस सफेद फूल को लेंगे, साथ ही साथ चुपचाप पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। इस उपाय को करने का एक नियम है, इस उपाय को सुबह नहीं कर सकते आप, इस उपाय को शाम के टाइम पे प्रदोष काल में ही करना होगा, ठीक है ना। उस सफेद फूल को भोले शंकर के शिवलिंग के ऊपर अपने पितरों का स्मरण करते हुए, अपने पितरों का ध्यान करते हुए आपको समर्पित करना है। साथ ही साथ एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके समर्पित करना। नियम समझिएगा मेरी उपाय का। जो सफेद पुष्प है, जब उस सफेद पुष्प को महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ा दोगे तो यहां पे अपने पितरों का ध्यान करेंगे, यहां पे और कुछ नहीं बोलेंगे, सिर्फ अपने पितरों का स्मरण करेंगे। लेकिन जब इसी सफेद पुष्प के ऊपर आप जल को समर्पित करेंगे, अपने घर की प्रॉब्लम, अपने घर की कठिनाइयों को कह के, तो वहां पे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करेंगे, है ना। यही जल सफेद पुष्प से होता हुआ नीचे गिरेगा, इस जल को थोड़ा सा रोक लेना। आपके घर में जितने भी कमरे हैं उन सभी कमरों में इस जल का छिड़काव, फैमिली में जो भी कष्ट होते हैं वो सारे कष्ट धीरे धीरे करके खत्म होना स्टार्ट हो जाते हैं। इससे इजी, इससे आसान उपाय आपको नहीं मिलने वाला है। तो आप सभी को इस सफेद पुष्प का उपाय तो जरूर करना चाहिए, वो भी शाम के टाइम पे प्रदोष काल में, ठीक है ना। इसी से मिलता जुलता हम लोग कुछ और उपाय की बात करते हैं, जो कि यह हमारा वीडियो का आखिरी उपाय है, चौथा उपाय। अब बात करते हैं भैया इस चौथे उपाय के बेनिफिट क्या है, ये तो समझा दो। इस उपाय का सिर्फ एक फायदा है, या तो आपके घर में कर्ज बढ़ते चले जा रहे हैं तो आप इस उपाय को करेंगे, या तो आपके घर में धन की कमी बहुत ज्यादा है तो आप इस उपाय को करेंगे ना। इस उपाय के लिए भी हमें चाहिए होगा सफेद पुष्प की पंखुड़ियां। कितनी पंखुड़ियां? सात पंखुड़ियां, जैसा स्क्रीन पे आपको दिख रहा है इसी तरीके से, इसी तरीके से मतलब कि कोई से भी सफेद पुष्प की पंखुड़ियां आपको लेनी है सात, ठीक। ले लिया। लेने के बाद में आपको जरूरत पड़ेगी मात्र एक लौंग की, इससे ज्यादा मत लेना, सिर्फ एक लौंग लेंगे और उस लौंग में और उस लौंग को आप एक तांबे के लोटे में जल भर के और उसके अंदर लौंग डाल देंगे, है ना। फिर आप इस कलश को उठाएंगे, साथ उस पंखुड़ी को उठाएंगे, पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास में और आपको फेस रखना है उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। जो आपके पास में पंखुड़ियां हैं सात, उस सात पंखुड़ियों को माता अशोक सुंदरी के स्थान पे समर्पित करना है। जब यहां पे आप समर्पित कर रहे हो तो अवधूतेश्वर महादेव का ध्यान करेंगे। ध्यान रखिएगा, मासिक शिवरात्रि जो पितृपक्ष में चढ़ती है, वहां पे जब हम सात पुष्प की सात पंखुड़ियों को समर्पित करते हैं सफेद फूल की, वहां पे कौन सा स्मरण करेंगे? आपको अवधूतेश्वर महादेव के नाम से चढ़ाना होगा। और उसके बाद में एक लोटा शुद्ध जल जो मैंने आपको बताया, लौंग का जल समर्पित करने से हमारे घर से जो कर्ज की समस्या होती है वो खत्म होती है, साथ ही साथ पैसे भी आपके घर में आना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है ना। तो बाकी मैंने कोशिश की आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से हर एक चीज़ों को समझाने की। आपको कुछ चाहिए, रुद्राक्ष चाहिए, घी चाहिए, चावल चाहिए, शहद चाहिए, या फिर पूजा पाठ से संबंधित कोई भी चीज़ें चाहिए, नंबर मैंने आपको बता ही दिया है, उस नंबर पे मुझे मैसेज करिएगा व्हाट्सएप, मैं आपके घर पे भेजूंगा। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।